सो Guys, अभी कुछ टाइम पहले मैंने इन दोनों फोन का स्पीड टेस्ट बनाया था, iQOO Neo 7 and Poco F5, and आप लोग बोल रहे हो भाई डिटेल्ड में कंपैरिजन लेके आओ और बताओ कौन सा फोन ज्यादा बेटर है। तो हमारा जो चहीता पॉइंटर सिस्टम है उसके साथ हम वापस आ चुके हैं आप लोगों के लिए ये दोनों फोन को कंपेयर करना है। ये है iQOO Neo 7 और ये है POCO F5। दोनों भी तीस हजार रुपए की रेंज में अपने अपने फील्ड के बादशाह हैं। साइड बाय साइड रख के भिड़ाते हैं दोनों को और देखते हैं कौन जीतता है। सारी चीजें बताऊंगा इस वीडियो में अपने बिलवेड पॉइंटर सिस्टम के साथ में। So hey, what's up guys, my name is Zahir and this is a detailed comparison between iQOO Neo 7 versus Poco F5. So let's begin. So guys, हम स्टार्ट करते हैं अपना comparison with build quality and design. देखो बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो दोनों का जो फ्रेम है वो प्लास्टिक है, बैक में भी प्लास्टिक दिया हुआ है, फ्रंट में हमको ग्लास देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर है ना पोको है उसमें हमको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, वेयरएज इसके अंदर कुछ भलता ही प्रोटेक्शन देखने को मिलता है iQOO के अंदर। बट जो दोनों का ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी है, डिजाइन है, उसमें मेरे को कोई मेजर शिकायत देखने को मिलता, दोनों भी काफी जबरदस्त है। इसका जो डिजाइन है ये थोड़ा सा कर्व्ड है पीछे से और इसका पूरा फ्लैट है, हल्का सा कर्व्ड इसमें भी है लेकिन ज्यादातर फ्लैट ही है ये वाला जो पोको है। तो इन हैंड फील मेरे ख्याल से थोड़ी सी iQOO की ज्यादा बेटर आती है, लेकिन ये जो iQOO वाला फोन है थोड़ा बड़ा है, तो भाई अगर आपके छोटे हाथ है तो आपके हाथ में मेरे ख्याल से ज्यादा बेटर पोको वाला बैठेगा। बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन में दोनों भी काफी मजबूत है, कहीं से भी टूटने उठने का डर नहीं रहता। इसके लिए मैं दोनों को यहाँ पर देता हूँ दो दो पॉइंट। बाकी बात करूँ Durability की, पोको के अंदर एक एक्स्ट्रा एडवांटेज हमको देखने को मिलता है गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन, साथ ही साथ में हमको I P fifty three की वाटर रेजिस्टेंस रेटिंग देखने को मिल जाती है इस फोन के अंदर, जिसकी मदद से भाई इस फोन में थोड़ा सा एक्स्ट्रा एडवांटेज देखने को मिलता है ओवर this iQOO. सो इसके वजह से यहाँ पे Durability फैक्टर में मैं पोको को दूंगा तीन पॉइंट, वेयर iQOO को दूंगा दो पॉइंट। अब अगर Appeal in Public की बात करूं तो दोनों भी भाई ऐसा बहुत ज्यादा हाई एंड अपील नहीं रखते हैं पब्लिक में, लेकिन ठीक ठाक सा अपील रखते हैं दोनों भी। बट iQOO जो है थोड़ा सा जो टेक एंथुसियास्ट है उनके बीच में ज्यादा फेमस है कंपेयर टू पोको, तो ये चीज है। तो इसके वजह से ज्यादा तो फर्क नहीं आया, इसके वजह से मैं दोनों को एक एक पॉइंट देने वाला हूं इस मामले में। एंड इवन जो Resell Value है वहां पर भी दोनों को एक एक पॉइंट दूंगा। बहुत ज्यादा हाई एंड नहीं है लेकिन खराब भी नहीं है, अच्छा Resell Value भी दोनों का आ जाता है। बाकी After Sale Service की जहां बात आती है तो <laughs> वहां पर भाई पोको इतना ज्यादा बदनाम है कि मैं क्या ही बताऊं। मतलब हर मामले में पोको बदनाम हुआ रहता है इस बार में कि कभी कैमरा डेड हो गया तो उनको रिप्लेसमेंट नहीं मिलता, कभी Display डेड हो जाता है, मदरबोर्ड का बहुत ज्यादा कंप्लेंट आया है, बहुत बार इसके मदरबोर्ड डेड हो जाते हैं एंड उसके बाद रिपेयर भी नहीं होता। तो After Sale Service के मामले में डेफिनेटली पोको का नाम बहुत ज्यादा खराब है। इसकी वजह से सिर्फ एक पॉइंट दूंगा मैं पोको को, लेकिन iQOO का बुरा भी नहीं है, दो पॉइंट हम दे सकते हैं iQOO को। अब अगर Display की तरफ बढ़ू तो दोनों के अंदर हमको 120 हर्ट्ज एमोलेड Display देखने को मिलती है, इसके अंदर 12 बिट Display देखने को मिलती है, इसके अंदर नॉर्मल 8 बिट की Display है। मेरे को कोई फर्क देखने को नहीं मिला कलर्स वगैरह में, दोनों का कलर सैचुरेशन दोनों भी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत Display है, कोई मेरे को ऐसा मेजर इशू देखने को नहीं मिला। मैं अगर आपको कुछ दिखा दूं क्विकली, दोनों भी काफी जबरदस्त Display है, दोनों में कोई ऐसा आपको मेजर शिकायत नहीं आएगा, दोनों काफी अच्छी क्वालिटी की Display प्रोवाइड करते हैं एंड दोनों के अंदर आपको एक अच्छी क्वालिटी की कंटेंट वॉचिंग एक्सपीरियंस मिलेगी। बट जो ये iQOO वाला वो थोड़ा सा बड़ा है, तो ये आपका पर्सनल प्रेफरेंस हो सकता है, लेकिन मेरे को ऐसा दोनों में कोई शिकायत देखने को नहीं मिली, दोनों काफी जबरदस्त है। बट ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो भाई ये जो पोको है इसका ब्राइटनेस हल्का सा कम है कंपेयर टू this one. इसका पीक ब्राइटनेस 1300 निट्स तक जाता है और आपको बाहर जब जाओगे तो हल्का सा फील भी होगा कि ये जो iQOO है इसका ब्राइटनेस थोड़ा सा ज्यादा है, बट ऐसा कुछ मेजर डिफरेंस नहीं है यहाँ पर। इसके लिए मैं दोनों को देता हूँ तीन तीन पॉइंट। दोनों में बहुत ही ज्यादा लाजवाब वन ट्वेंटी हर्ट्ज की एमोलेड Display देखने को मिलती है, जबरदस्त है भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात करूँ Performace की तो यहाँ पर बहुत बड़ा डिफरेंस है, स्पेशली ऑन पेपर, क्योंकि देखो ये जो फोन है पोको का, इसके अंदर हमको स्नैपड्रैगन का सेवन प्लस जेन टू देखने को मिलता है, वेयरएज ये जो iQOO है इसके अंदर हमको डायमेंसिटी का एट थाउजेंड टू हंड्रेड देखने को मिलता है। दोनों भी बहुत जबरदस्त फोर नैनोमीटर पे बने हुए प्रोसेसर है, जबरदस्त है। दोनों का मैंने डेडिकेटेड स्पीड टेस्ट किया, अगर आपको वो देखना है तो इधर आई कार्ड में लिंक दे दूंगा, आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हो। लेकिन अगर मैं सिंपल भाषा में बताऊं तो नॉर्मल डे में आपको कोई ज्यादा ऐसा परेशानी होगी नहीं। हल्का सा मेरे को ऐसा लगता है ना कि iQOO थोड़ा सा ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड है, हल्का फुल्का जिटर्स वगैरह मैंने पोको में नोटिस करे, लेकिन ऐसा कोई मेजर मैंने डिफरेंस नोटिस नहीं करा। तो Performace में ऐसा आपको डेली टास्क में ऐसा कोई बड़ा डिफरेंस तो फील नहीं होगा, तो इसके वजह से मैं डेली Performace के लिए इन दोनों को तीन तीन पॉइंट देने वाला हूं। जहां Gaming की बात आती है तो भाई वहां पर ये जो iQOO है भाई बहुत ही ज्यादा किलर है। जितना मैंने टेस्टिंग किया है मेरे हिसाब से पोको से तो ज्यादा बेटर है। इवन जो हमारे फ्रेंड्स है जो Gaming की वीडियोस बनाते हैं उनकी वीडियोस भी आप लोग देख सकते हो, उनका भी यही कहना है कि भाई iQOO ज्यादा बेटर Gaming Performace निकाल के देता है कंपेयर टू पोको। मतलब पोको भी खराब नहीं है, सिक्सटी एफपीएस की कंसिस्टेंट Gaming आपको करा के दे देगा, लेकिन iQOO वाला जो है वो इवन नाइनटी एफपीएस की आपको Gaming करा के देता है, वो भी अच्छी क्वालिटी में। तो ये जबरदस्त है। Gaming की जहां बात आती है तो वहां पर iQOO ज्यादा बेटर परफॉर्म करता है। थ्री पॉइंट मैं दूंगा Gaming के मामले में, वेयर पोको को दूंगा साढ़े दो पॉइंट, मतलब टू पॉइंट फाइव पॉइंट। खराब नहीं है पोको, लेकिन iQOO ज्यादा बेटर है। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की बात करूँ तो दोनों के अंदर हमको अलग अलग सॉफ्टवेयर देखने को मिलता है। iQOO जो है इसके अंदर हमको फन टच ओएस देखने को मिलता है, वेयरएज इसके अंदर हमको MIUI देखने को मिलता है। जैसे मैं पहले से ही बोलता आ रहा हूँ भाई, ऐसा खराब नहीं है लेकिन बहुत अच्छा भी नहीं है, एक मतलब डिसेंट काम चलाने वाला ओएस है। जैसे मैं हर बार बोलता हूँ भाई बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिकल बट बोरिंग यूआई है इसका। ये चीज थोड़ा सा पुराना सा, थोड़ा सा बोरिंग सा लगता है, लेकिन कम बग्स देखने को मिलता है, काफी प्रैक्टिकल है, काफी सारे काम चला देता है। वेयरएज ये जो पोको है इसके अंदर मस्त मस्त फीचर्स देखने को मिलता है, काफी नया सा दिखता है, लेकिन बग्स थोड़े बहुत हल्के से ज्यादा दिखते हैं, लेकिन compare to previous Poco devices इसके अंदर मैं बोलूंगा बहुत कम बग्स है भाई, काफी अच्छे है। मतलब ऐसा कोई मेजर मेरे को सॉफ्टवेयर में डिफरेंस नहीं देखने को मिला। दोनों के अंदर हमको दो साल का सॉफ्टवेयर अपडेट मेजर वाला और तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट्स का प्रॉमिस किया गया है, तो वो मामले में भी दोनों सेम टू सेम है। बट जब सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की बात आती है तो भाई सॉफ्टवेयर अपडेट आने के बाद में ऐसा होता है कि भाई पोको का मदरबोर्ड ही डेड हो जाता है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे बार बार इस पॉइंट पे क्यों बात कर रहे हो, पोको ने बोला है दो साल की वारंटी देंगे, लेकिन ठीक है यार, जो है इंपॉर्टेंट वो तो बोलना जरूरी है ना। तो इस चीज की वजह से डेफिनेटली जो सॉफ्टवेयर के मामले में मैं iQOO को देता हूँ तीन पॉइंट एंड पोको को देता हूँ दो पॉइंट। अब Smoothness की बात करूँ तो दोनों में one twenty hertz refresh rate display देखने को मिलती है एंड दोनों काफी जबरदस्त चलते हैं। इवन दोनों के अंदर हमको एडिशनली आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आप लोग सेटिंग में जाके अगर आपको कोई पर्टिकुलर ऐप को वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे फोर्स करना है तो वो भी आप कर सकते हो। जैसे मैं इधर पोको में चले गया एंड पोको के अंदर रिफ्रेश रेट में जाऊंगा तो नीचे apps using high refresh rate इसमें जाके सारे ऐप्स को मैं अनेबल कर सकता हूँ। सिमिलरली iQOO के मैं Display एंड ब्राइटनेस में गया, हाई रिफ्रेश रेट में गया, नीचे देखो apps running at high refresh rate, इसमें जाके मैं अनेबल कर सकता हूँ। तो दोनों के अंदर मेरे को ये ऑप्शन देखने को मिलता है कि भाई मैं कोई भी एप्लीकेशन फोर्सफुली वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे चला सकता हूँ। तो ये काफी अच्छा चीज लगा मेरे को, दोनों भी मस्त है वन ट्वेंटी हर्ट्ज के मामले में, Smoothness जबरदस्त। तो इसकी वजह से मैं दोनों को दूंगा तीन तीन पॉइंट। बाकी अगर Cameras की बात करूँ तो देखो यहाँ पर है ना हमको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन कैमरा दोनों में देखने को मिलता है, दोनों के अंदर ओआईएस भी देखने को मिलता है। लेकिन पोको जो है इसके अंदर हमको आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड भी देखने को मिलता है, दो मेगापिक्सल का ऐसा टाइम पास वाला सेंसर है। इसके अंदर सिर्फ दो सेंसर है, दोनों भी टाइम पास वाले दो दो मेगापिक्सल के हैं। फ्रंट में दोनों को हमको सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर्स देखने को मिल जाता है। अगर मैं साइड बाय साइड कंपेयर करूँ तो चलो हम कंप्यूटर में जाके देखते हैं। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, ये जो लेफ्ट वाला है ये पोको है, राइट वाला iQOO है। अब यहाँ पर अगर मैं इस फोटो की बात करूँ तो क्लियरली भाई इतना समझ में आ रहा है कि डायनेमिक रेंज जो है वो iQOO की ज्यादा बेटर निकल के आ रही है कंपेयर टू पोको। उसके बाद नेक्स्ट फोटो में भी देखेंगे तो सेम चीज यहाँ पर भी डायनेमिक रेंज डेफिनेटली ज्यादा बेटर है। इवन अगर आप शेडोज देखो, जो डार्क एरिया है वहां पर भी डायनेमिक रेंज iQOO की ज्यादा बेटर है, हल्की सी, ऐसा कुछ बहुत ज्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है कि भाई अर्थ शैटरिंग डिफरेंस ऐसा कुछ नहीं है। ऊपर देखो हाईलाइट्स में भी देखो, ऊपर जो सूरज के पार्ट है वो थोड़ा सा ज्यादा बेटर विजिबल है iQOO में कंपेयर टू पोको। तो डेफिनेटली जो iQOO का कैमरा है वो हल्का सा बेटर है। अब ये इसके अंदर हमको पोको के अंदर ये जो आपने फोटो देखा ये नॉर्मल, ये अल्ट्रा वाइड, तो अल्ट्रा वाइड का एक एक्स्ट्रा एडवांटेज देखने को मिलता है जो iQOO में नहीं है भाई, तो ये चीज बहुत बड़ी बात है। बाकी जो नॉर्मल फोटो है नॉर्मल कैमरे की, उसमें बात करूँ तो डेफिनेटली भाई iQOO का कैमरा जो है वो बेटर परफॉर्म कर रहा है यहाँ पर। इवन एवरी लाइटिंग सिनेरियो ज्यादा बेटर जो है वो iQOO का कैमरा है। देखो जो डायनेमिक रेंज है वो क्लियरली बेटर है iQOO की। जब ह्यूमन सब्जेक्ट्स की बात करूँ तो यहाँ पर देखो मेरे को ज्यादा बेटर ना यहाँ पर पोको का कैमरा लगता है, इवन तो डायनेमिक रेंज iQOO का है, बट वो जो फेस है, स्किन टोन्स है, वो बहुत ही ज्यादा व्हाइटिश कर दे रहा है। जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो बहुत ही ज्यादा आर्टिफिशियल लग रहा है। बाकी को जो है वो काफी ज्यादा नेचुरल रख रहा है। और iQOO में ना एक दो बार मैंने ये चीज नोटिस करा है, फटाक से अगर फोटो लो तो हिल जाता ना तो बहुत ही ब्लरी सा फोटो आ जाता है, जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। फिर सेकंड टाइम लिया तो काफी शार्प और काफी अच्छी फोटो आई, लेकिन थोड़ा सा हल्का सा ब्राइटनेस जो है वो बढ़ा दिया था, ये चीज मैंने नोटिस किया है यहाँ पर। बट यहाँ पर देखो ये नॉर्मल फोटो है iQOO की एंड अल्ट्रा वाइड है पोको की, तो यहाँ पर हमको अल्ट्रा वाइड का एडवांटेज देखने को मिलता है। यहाँ पर जैसे आप लोग देख रहे हो काफी ज्यादा चीजें आप फिट कर सकते हो अपने फ्रेम के अंदर। बट जब सेल्फी की तरफ बढ़ूं तो भाई सेल्फी शूटर क्लियरली भाई iQOO का ज्यादा बेटर है यहाँ पर, मच बेटर सेल्फीज यहाँ पर iQOO निकालता है। डायनेमिक रेंज हो गया, स्किन टोन हो गया, सारे मामले में भाई जो वीवो का एल्गोरिदम है फोटोज का वो बहुत ही जबरदस्त है। जैसे आप लोग देख रहे हो क्या जबरदस्त सेल्फीज लेता है भाई, क्या ही तगड़ी है। इवन जो सेल्फी पोर्ट्रेट्स भी हैं वो भी काफी जबरदस्त निकल के आता है, मुझे काफी जबरदस्त लगा। बैकग्राउंड वगैरह ब्लर वगैरह सब काफी अच्छा है, स्किन टोन्स भी जबरदस्त आते हैं। इवन दो लोग अगर साथ में लेते हैं सेल्फीज तो हल्का सा ज्यादा बेटर iQOO वाला निकालता है। Do let me know guys कौन सा आपको ज्यादा बेटर लगा यहाँ पर।
ओके सो गाइज अभी ये जो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है ये iQOO में फोर के सिक्सटी है, लेकिन पोको में फोर के थर्टी है। एंड पोको का ओ I S अभी भी चल रहा है, iQOO का बंद है, तो फोर के थर्टी पे शिफ्ट करते हैं iQOO को भी। सो गाइज अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हो ये दोनों फ़ोन के अंदर फोर के थर्टी एफ पी एस है एंड दोनों के अंदर O I S E I S दोनों भी शायद से एनेबल्ड है एंड दोनों की फुटेज काफ़ी स्टेबल है। फोकसिंग की बात करूँ तो अभी देखो थोड़ा शाम का टाइम है, यहाँ पर फोकसिंग डिसेंट है मैं बोलूँगा, बहुत ज़्यादा अच्छी फोकसिंग मेरे को यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। शाम में अगर फोर के में रखते हैं तो अभी टेन एटी पी पे शिफ्ट करते हैं। अभी ये जो वीडियो है गाइस ये टेन एटी पी में रिकॉर्ड हो रही है एंड स्टेबिलिटी और बढ़ गई है मेरे हिसाब से। What do you guys think, कुछ इस तरह की video ten eighty P thirty F P S में ये दोनों फ़ोन बना लेते हैं। अगर अब फोकसिंग की बात करूँ तो फोकसिंग काफ़ी ज़्यादा क्विक हो गई है पोको के अंदर।
हाँ, दोनों के अंदर काफ़ी क्विक हो गई है focusing compare to previous time. तो टेन एटी पी में फोकसिंग फास्ट है। ओके सो गाइस, ये वीडियो फ्रंट फेसिंग कैमरे से बन रही है ten eighty P thirty F P S में। हमको पोको में ten eighty P sixty F P S front facing में मिलता है, बट, uh, ये थर्टी एफ पी एस में ही है दोनों फ़ोन में। कुछ इस तरह की वीडियो बन जाती है। Do let me know guys किसकी वीडियो और ऑडियो आपको ज़्यादा बेटर लग रही है।
सो भाई जैसे आपने देखा Cameras के मामले में iQOO is bit better in my personal opinion, भाई कोई भी इसमें डाउट नहीं है। जो मेन कैमरा बहुत जबरदस्त है, लेकिन हमको एक्स्ट्रा एडवांटेज अल्ट्रा वाइड का देखने को मिलता है यहाँ पोको के अंदर। मतलब पोको भी खराब नहीं है Cameras के मामले में, लेकिन iQOO is better to be honest. यहाँ पर इसकी वजह से मैं रियर कैमरे के मामले में तीन पॉइंट दूंगा पोको को। क्यों मालूम है? क्योंकि एक पॉइंट इसने एक्स्ट्रा कमाया अपने अल्ट्रा वाइड की वजह से, नहीं तो मैं इसको दो ही पॉइंट देता। बट ये जो फोन है इसको भी तीन पॉइंट मैं दूंगा, क्योंकि भाई इसका कैमरा बहुत ही जबरदस्त है। इसके अंदर एक पॉइंट कटना चाहिए था अल्ट्रा वाइड की वजह से, लेकिन जो इसका मेन कैमरा बहुत ही ज्यादा लाजवाब है, इसकी वजह से मैं इसको तीन पॉइंट दे रहा हूँ। बाकी फ्रंट कैमरा की बात करूँ तो क्लियरली भाई वहां पर iQOO ज्यादा बेटर परफॉर्म किया है, जैसे आपने सैंपल्स देख लिए हैं। एंड इसकी वजह से मैं फ्रंट में इसको दूंगा तीन पॉइंट, बट जो पोको है उसको सिर्फ दो पॉइंट मिलेगा। बाकी Video Recording की बात करूँ तो यहाँ पर भी सेम सिनारियो है, Video Recording में भी iQOO ज्यादा बेटर है, बट ऐसा मेजर डिफरेंस नहीं मेरे को यहाँ पर देखने को मिला। इसकी वजह से मैं iQOO को दूंगा तीन पॉइंट, वेयर एज पोको को दूंगा दो पॉइंट। अब अगर बात करें Battery Life and Charging time की, तो दोनों के अंदर मेरे को काफी अच्छी Battery Life देखने को मिली। दोनों पांच हजार एम एच बैटरी के साथ में आता है, लेकिन जो iQOO है इसके अंदर हमको 120 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। बाकी ये जो फोन है इसके अंदर हमको पांच हजार एम एच बैटरी के साथ में सिर्फ 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है। तो ओवरऑल अगर Battery Life की बात करूं तो मेरे को ऐसा लगता है ना कि भाई Battery Life में हल्का सा जो पोको है वो ज्यादा बेटर लगता है, बट ऐसा मेरे को मेजर डिफरेंस नहीं देखने को मिला। स्पेशली मैं अगर डेली लाइफ में बात करूं, जैसे मैंने दोनों फोन को एज अ पर्सनल डिवाइस दस दस दिन तक ये यूज करा है, तो उसमें मेरे को ऐसा मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिला। दोनों में अच्छा खासा सेवन टू एट आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम दोनों के अंदर मेरे को देखने को मिला। यहाँ पर है ना सिर्फ और सिर्फ एक जो पॉइंट है वो फास्ट चार्जिंग का, उसकी वजह से जो iQOO है उसको तीन पॉइंट दूंगा, लेकिन इसको भी टू पॉइंट फाइव मिलेगा। अब अगर Sound Quality की बात करूं तो दोनों के अंदर हमको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। इसके अंदर हमको डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस, दुनिया भर की चीजें देखने को मिलती है। डॉल्बी विजन बहुत जबरदस्त तरीके से काम करता है इस फोन के अंदर, एच डी आर वगैरह जो ये वाला फोन है पोको का। एंड स्पीकर्स की बात करूँ तो भाई इसका जो डॉल्बी विजन वाला स्पीकर है काफी जबरदस्त यहाँ पर निकल के आया है, मेरे को बहुत अच्छा लगा ये वाला स्पीकर भाई। देखो अगर मैं आपको सुना दूं, ये था पोको। तो भाई पोको जो है हल्का सा मेरे को ज्यादा बेटर लगा यहाँ पर, जब डॉल्बी एटमॉस वगैरह जो है वो ऑन कर दो तब। बाकी एक और चीज भाई, हमको पोको के अंदर एक्स्ट्रा 3.5 mm हेडफोन जैक देखने को मिलता है जो इसके अंदर मिसिंग है, तो ये चीज मेरे को बहुत जबरदस्त लगी भाई। इसकी वजह से एक पॉइंट तो डेफिनेटली पोको जो है वो डिजर्व करता है, तो यहाँ पर तीन पॉइंट हम पोको को देंगे एंड दो पॉइंट देंगे हम iQOO को। Haptics की बात करूँ तो दोनों के अंदर काफी जबरदस्त क्वालिटी के Haptics दिए हुए हैं, कहीं पे मेरे को ऐसा मेजर शिकायत देखने को नहीं मिला, जबरदस्त है, इसके लिए दोनों को तीन तीन पॉइंट मिलेंगे। Network Call Quality ये सारी चीजें भी अच्छी हैं, दोनों के अंदर 5G अच्छा चलता है, कोई प्रॉब्लम आता नहीं है। 4G, VoLTE, VoIP सब चलता है, कोई प्रॉब्लम मेरे को देखने को नहीं मिला यहाँ पर, तो ये चीज काफी सही है। तो दोनों भी काफी ज्यादा फास्ट है, काफी रिलायबल है, तो जबरदस्त लगे मेरे को इस मामले में। इसकी वजह से मैं यहाँ पर दोनों को तीन तीन पॉइंट दूंगा। अब सिक्योरिटी की बात करूँ तो हमको पोको के अंदर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है जो काफी फास्ट है, काफी रिलायबल है। एंड जो फेस अनलॉक है वो भी जैसे अगर आपको दिखाऊं तो काफी ज्यादा फास्ट है, जो लॉक स्क्रीन है वो भी नहीं दिखती है, बहुत ज्यादा फास्ट है। वेर एज ये जो iQOO है इसके अंदर हमको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है जो काफी ज्यादा ही फास्ट है भाई और जबरदस्त तरीके से काम करता है। जैसे आप लोग देख रहे हो खाली उंगली रखो तुरंत खुल जाता है। इवन जो फेस अनलॉक है वो भी बहुत जबरदस्त तरीके से काम करता है, मेरे को कोई ऐसा शिकायत देखने को नहीं मिली इसके अंदर। कुछ लोग बोलेंगे भाई इसके अंदर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर ज्यादा पॉइंट डिजर्व करता है, बट I feel ये पर्सनल प्रेफरेंस हो सकता है। मेरे जैसे इंसान को side mounted physical fingerprint scanner ज्यादा प्रेफर करता हूँ, बिकॉज ये जो इन डिस्प्ले वाला है अगर गीला रहता है चलता ही नहीं है भाई, ये भी गीला रहता तो नहीं चलता, लेकिन ये मेरे को ज्यादा बेटर लगता है। लाइक हमारी नेचुरली उंगली वहीं रेस्ट करती है। सबका अपना अपना पर्सनल प्रेफरेंस है भाई। तो यहाँ पर इसकी वजह से मैं दोनों को तीन तीन पॉइंट दूंगा। बाकी वैल्यू फॉर मनी की बात करूँ तो दोनों काफी जबरदस्त वैल्यू ऑफर करते हैं भाई। दोनों का प्राइस लगभग लगभग तीस हजार है, लेकिन डिस्काउंट वगैरह लगाने के बाद दो से तीन हजार रुपए का एक्स्ट्रा डिस्काउंट हमको दोनों में देखने को मिल जाता है। तो दोनों को अच्छा वैल्यू फॉर मनी है, इसकी वजह से दोनों को मैं यहाँ पर तीन तीन पॉइंट दूंगा। अच्छा, अब एक्स फैक्टर्स की बात करूँ तो भाई यहाँ पर बहुत सारे एक्स्ट्रा एक्स फैक्टर्स देखने को मिलते हैं पोको के अंदर। जैसे कि यहाँ पर हमको एक हेडफोन जैक देखने को मिल रहा है, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज यहाँ पर हमको दो साल की वारंटी देखने को मिलती है पोको में कंपेयर टू iQOO, ये एक्स्ट्रा चीज है। तीसरी चीज भाई हमको यहाँ पर डॉल्बी विजन देखने को मिलता है, डॉल्बी एटमॉस भी देखने को मिल जाता है, वो सारी चीजें। हेडफोन जैक है, आयर ब्लास्टर तो मतलब इसके अंदर भी है, प्लस अल्ट्रा वाइड कैमरा भी देखने को मिल जाता है। इसकी वजह से मैं ये जो पोको है इसको तीन पॉइंट देता हूँ। वेर एज जो iQOO है इसमें मेरे को ऐसा कुछ एक्स्ट्रा चीजें देखने को तो नहीं मिली कि भाई कुछ एक्स्ट्रा हो, ऐसा X Factor हो, तो ऐसा तो कुछ मेरे को देखने को मिला नहीं, तो इसकी वजह से मैं इसको एक पॉइंट दूंगा। लेकिन बुरा नहीं है, लाइक आयर ब्लास्टर वगैरह तो उसके अंदर भी हमको देखने को मिलता है, तो उसकी वजह से मैं इसको एक पॉइंट दे रहा हूँ यहाँ पर। तो गाइज ये था डिटेल्ड कंपैरिजन। अब यहाँ पर अब अगर टोटल की बात करूँ तो भाई क्या क्रेजी रिजल्ट है। जो पोको है उसने 49 पॉइंट्स स्कोर किए हैं, वेर एज iQOO की अगर बात करूँ तो भाई 50 पॉइंट मिले iQOO को, लाइक एक पॉइंट से जीता iQOO वाला। भाई क्या क्रेजी कंपैरिजन था, मतलब सोचो इतना ज्यादा नेक एंड नेक क्लोज हैं दोनों। तो यहाँ पर मैं एक ही चीज बोलूंगा भाई, अगर आप लोग अल्ट्रा वाइड कैमरे पे कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो then iQOO is a better device for you in every scenario, almost every scenario. कुछ कुछ सिनेरियो में पोको भी ज्यादा बेटर है। तो मेरे हिसाब से अगर मुझे पर्सनली बाय करना होता तो मैं तो iQOO ही बाय करता। लेकिन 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 यहाँ पर मैं क्लियरली बोल दूं भाई, दोनों फोन को मैंने अपने पैसों से खरीदा है, कोई भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, कोई भी ब्रांड से कुछ भी आया नहीं है भाई, क्लियरली बता रहा हूँ। जो हमारा टेस्टिंग है उसके हिसाब से मैं यहाँ पर आपको क्लियरली सारी चीजें बता रहा हूँ। बट ऐसा नहीं है कि पोको वाला खराब है, क्योंकि भाई 49 पॉइंट्स इसने स्कोर किया, सिर्फ एक पॉइंट से हारा है, सिर्फ एक पॉइंट से। सोचो 50 पॉइंट्स में से सिर्फ एक पॉइंट कम मिला है पोको वाले को, तो मतलब पोको भी बहुत ही ज्यादा दमदार है। तो अगर आप पोको भी लेते हो तो कोई भी पछतावा होने वाला नहीं है यहाँ पर। मेरे को लेना हो तो तीस हजार रुपए में तो मैं iQOO ही लेता, बट थोड़ा सा यहाँ पर है ना खाली एक चीज का कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता मेरे को कि भाई अल्ट्रा वाइड नहीं मिला।
लेकिन मेरे को अगर अल्ट्रा वाइड भी चाहिए है तो भाई ये वाला फोन ज़्यादा बेटर सेंस बनाता है, या फिर iQOO का इनका जो खुद का आता है Neo 6 वो ज़्यादा बेटर है मेरे हिसाब से, अल्ट्रा वाइड भी देखने को मिल जाता है। तो या यही था इस वीडियो का conclusion. I know थोड़ा कंफ्यूजिंग है, बट भाई देखो आप लोग कितना क्लोज कॉम्पिटिशन है, तो ऐसा हम एक पर्टिकुलर फोन को विनर तो डायरेक्ट नहीं घोषित कर सकते हैं। तो इसकी वजह से मैंने सारा पॉइंट्स आपके लिए रख दिया। अब आपको डिसाइड करना है कि आपके लिए इनमें से जो सारे पॉइंट्स मैंने बताए इनमें से क्या आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा वो पॉइंट के ऊपर आप लोग डिस्कशन करके वो पॉइंट के बारे में समझ के और वो वाले फोन का फैसला बना लेना। बाकी इतना ही था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। And thank you so much for watching this video guys, bye bye.